पिछले 24 घंटों के भीतर ही nationalconference के कद्दावर नेता एक बड़े कुंबे के साथ भाजपा में शामिल हो चुके हैं। इससे nationalconference को क्या फर्क पड़ा है, इसी विषय पर चर्चा के लिए मेरे साथ मौजूद है फंक्शनल प्रोविजन, प्रोविंशियल प्रेसिडेंट और सीनियर एडवोकेट रत-, रतनलाल गुप्ता जी। गुप्ता साहब, आपका स्वागत है। मैं थोड़ी सी दुविधा में हूं कि आपको फंक्शनल प्रोविंशियल प्रेसिडेंट बनने की मुबारकबाद दूं या राणा साहब के जाने का दुख प्रकट करूं। पार्टी किस तरह से देखती है, क्या नुकसान पहुंचा है या कोई फर्क पड़ा भी है या नहीं पड़ा है?
देखिए, nationalconference जो है वो एक मूवमेंट है। 1931 से ये मूवमेंट चली हुई है। jammu kashmir के लोगों की खिदमत के लिए, उनकी सेवा के लिए लगातार काम कर रही है। यहाँ कोई किसी पार्टी को या किसी फर्द के जाने से पार्टी को कोई नुकसान नहीं पहुँचता। लिहाजा पार्टी बड़ी मजबूत तरीन पार्टी है। ये jammu kashmir की प्रीमियर पॉलिटिकल पार्टी है। इसके जो हमारे नेतागण हैं, हमारी क़यादत जो है वो एक बहुत ही मंझी हुई क़यादत है। jammu kashmir के लोगों की सेवा के लिए वो लगे हुए हैं। जनाब उमर साहब, जनाब डॉक्टर साहब, और लोगों को बहुत ही प्यार है उनके साथ। यही वजह है कि nationalconference jammu kashmir के अंदर क्योंकि क़यादत मजबूत है, पार्टी मजबूत है, तो मैं नहीं समझता कि किसी के आने से या जाने से कोई पार्टी कहीं कमज़ोर होगी, कोई ऐसी बात नहीं।
सर, दो दिग्गज लीडर चले जाने, उसके बाद आज भी ये खबर आ रही है कि धर्मवीर सिंह जम्वाल अपने 17 नेताओं के साथ वो भी पार्टी का दामन छोड़ चुके हैं। तो ऐसे में कुछ ना कुछ एहसास तो पार्टी को हुआ होगा या पार्टी को पहले से पता था कि ये सारे लीडर्स जो है ये जाने वाले हैं?
देखिए, पार्टी, मैंने पहले कहा ना, पार्टी में लाखों की तादाद में वर्कर हैं हमारे nationalconference के, हम भी वर्कर हैं।
जी।
अब लाखों में एक आधा कोई निकल जाए, चला जाए तो पार्टी को क्या फ़र्क पड़ेगा? आप मुझे बताइए। हम लोग भी वर्कर हैं, हम कोई लीडर नहीं है।
जी।
या जिनको आप कह रहे हैं कि वो लीडर हैं, वो लीडर नहीं है, वर्कर हैं।
जी।
करोड़ों की, लाखों की, लाखों की हमारी पार्टी में वर्कर है, मेंबरशिप है हमारी लाखों में। अगर दो चार दस बीस निकल भी जाएंगे, चले जाएं, दुख तो होता है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अगर चले जाएं तो पार्टी को थोड़ी कोई फर्क पड़ेगा।
जी। गुप्ता साहब, आप भी शाना बशाना साथ में चलते थे, क्या पहले आभास था कि राणा साहब, अ, इस तरह से कुछ पार्टी बदलने के फिराक में हैं या पहले कोई सोच विचार उनका चल रहा है?
नहीं, मैं नहीं समझता, हमें तो कोई ऐसी बात नज़र नहीं आई कि भाई राणा साहब या सलाथिया साहब में कोई ऐसी बात है कि वो पार्टी छोड़ने की बात कर रहे हैं। कोई ऐसी बात नज़र नहीं आई, दिखी नहीं कहीं।
हालांकि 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 कल राणा साहब से भी बात की, उन्होंने पार्टी के खिलाफ कुछ नहीं बोला, उनका बड़ी अच्छी तरह से सेवा की, पार्टी ने मुझे प्यार दिया और मैंने 26 साल के बाद आज छोड़कर जा रहा हूँ। लेकिन उनका ये कहना था कि मैं छोड़कर इसलिए जा रहा हूँ कि jammu डिक्लेरेशन के लिए, अ, जो है bjp या अन्य पार्टियां ज़्यादा सपोर्ट कर रही है, nationalconference जो है वो इतना सपोर्ट नहीं कर रही jammu डिक्लेरेशन के लिए। क्या ये चीज़ें समझने के लिए 26 साल का अरसा लग गया?
मुझे एक बात बताइए अमित जी, jammu डिक्लेरेशन है क्या, मुझे बताइए ना कि भाई अगर डिक्लेरेशन होता है, कोई उस पर पूरने पड़े हो, लिखा पड़ा हो, कुछ लिखा हो उसमें। आपने देखा है jammu वाहिद पहला डिक्लेरेशन देखा जिसमें लिखा ही कुछ नहीं, प्लेन, बिल्कुल साफ कोरा।
जी, तो फिर बहाना था ये।
तो कोरा कोरा डिक्लेरेशन मुझे आप बताइए, आपने देखा है jammu डिक्लेरेशन? आपसे मैं पूछता हूँ, आप जर्नलिस्ट हैं और आप पूरे jammu की और jammu kashmir की बात को समझते हैं।
हमने उनसे भी हमने उनसे भी पूछा था, उन्होंने बोला कि jammu कुंबा जो है उसको दरकिनार किया जा रहा है, उसके लिए हमें बढ़कर आगे निकलना है। हम वही पूछे कि छब्बीस साल लगे ये चीज़ समझने के लिए।
देखिए, अब ये हम कह नहीं सकते इस बात को, क्योंकि वो हमारे अजीज़ तरीन दोस्तों में थे, हम उनको ये बात कह नहीं सकते। लेकिन ये jammu का नाम लेके अगर कोई उनमें हमारी पार्टी के साथ कोई, मैं नहीं समझता, क्योंकि हमारी पार्टी का एक ही मौक़िफ़ है, jammu kashmir और लद्दाख, इसकी तरक्की मसावी होनी चाहिए, इसमें कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। हमेशा हमारी लीडरशिप ने कहा और हमारी लीडरशिप आगे बैक बढ़ के यही बात कहती रही है हमें कि jammu के लोगों के जो परेशानियाँ हैं, उनकी जो कठिनाइयाँ हैं, उनको जो दुविधाएं पेश आ रही हैं, उसके साथ जुड़िए और कोशिश करिए कि उनकी दुविधाएं खत्म हों, उनकी प्रॉब्लम्स खत्म हों।
गुप्ता साहब, थोड़ी सी दुख ज़रूर होता है कि जब किसी व्यक्ति का बुरा वक्त चल रहा हो, पार्टी इस समय कहीं ना कहीं बुरे वक्त में है क्योंकि विपक्ष में है, तो ऐसे में जो जिन नेताओं को साथ देना चाहिए था वो यदि साथ छोड़ दें तो ये कहा जा सकता है कि सिर्फ मफाद के लिए कुछ अपने कदम जो है वो बदल लेना।
देखिए, ये आप कह सकते हैं, ये दुनिया लोग कह सकते हैं, जनता कह कह रही है और कह भी रही है और कहती भी है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जनता कह रही है।
लेकिन उन्हें उनकी अपनी सियासत है, वो अपनी सियासत के लिए उनका क्या मौक़िफ़ है, उनका क्या टारगेट है, उनकी क्या एजेंडा है, वो अच्छा अच्छी तरह वही जान सकते हैं। लेकिन jammu kashmir में इस स्टेज पे उनका जाना और बिना किसी बात पे जाना, ये मैं समझता हूँ नामुनासिब है।
एक और बात यह कही जा रही है कि जिसमें गुटबाजी हर पार्टी में होती है, nationalconference में ये माना जा रहा है कि जो अजय सडोत्रा जी है उनसे भी कहीं ना कहीं दो गुट बने हुए थे, जिस वजह से एक गुट जो है वो भी खफा होकर इस वजह से ये सारा काफिला जो है यहाँ से निकल गया है।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमारी लीडरशिप जो jammu की लीडरशिप है, सदोत्रा साहब माननीय हमारे बड़े रिस्पेक्टेबल हमारे साथी हैं, ऐसे ही देवेंद्र जी थे, ऐसे ही सलाथिया साहब थे, या बाकी दोस्त भी थे, बड़ी अच्छे ढंग से कोई इनमें कहीं भी कहीं किसी स्टेज पे भी इनमें आपस में कोई तकरार नहीं हुआ या कोई बात नहीं कोई ऐसी इनमें थी। बड़ा प्यार से करते थे बातचीत। हम लोग खुद मीटिंगों में बैठते रहे, दो दो तीन तीन चार चार घंटे मीटिंग में बैठते रहते थे। कभी एक दूसरे की कोई ऐसी बात नहीं आई कि कोई nationalconference में गुटबाजी है, कोई ऐसी बात नहीं। और हमारी लीडरशिप ऊपर से लेकर नीचे तक वर्कर तक एक ही बात क्या है कि वो nationalconference ही है। दूसरी बात, हमारी लीडरशिप जो है उसके लायल हैं और nationalconference और लीडरशिप को मजबूत करने के लिए हर मुमकिन वो कोशिश करते हैं।
राणा साहब से कल हमने पूछा, उन्होंने कहा कि हम, मैं डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और उमर अब्दुल्ला जी के साथ बहुत प्यार है और उनके साथ मैं पहले मिलकर आया हूँ, लेकिन कल जैसे ही उन्होंने resignation उनका एक्सेप्ट किया गया, उसके बाद उमर साहब ने अपने ट्विटर से उन्हें फॉलो करना बंद कर दिया, अनफॉलो कर दिया उन्हें। तो कहीं ना कहीं एक ये कहा जा सकता है कि उन्हें भी इस बात का दुख है कि इस इस मोमेंट पे इस तरह से पार्टी का दामन छोड़ देना। ये ये साथ है।
देखिए देखिए साहब, जिस साथी के साथ 25 साल का साथ हो और यकदम उन्होंने ब्रेक लगा के निकल जाए, दुख तो होता है, चाहे कोई भी हो।
जी। जी।
ये तो ह्यूमन नेचर है, ये तो ह्यूमन नेचर है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
ये कोई पार्टी पॉलिटिक्स से अबाब छोड़ के बात करिए करेंगे हम।
जी, एक नाता था उनका, पार्टी में लाने वाले वो थे।
पार्टी मतलब है कि पार्टी पॉलिटिक्स को छोड़ के एक नाता होता है, वो तो बात ऐसी कोई वो नहीं है, लेकिन वो चलता है सिस्टम, ऐसी दुनियादारी है, इसमें कोई बात नहीं है।
जी। सर लास्ट क्वेश्चन कि ये जो नुकसान हुआ है पार्टी उसे भर, भरने के लिए अपनी तरफ से प्रयास कर रही है, कोशिश कर रही है, और किस तरह से एक नई स्ट्रेटेजी तैयार की जाएगी? अब आप फंक्शनल प्रोविंशियल प्रेसिडेंट है, आपकी तरफ से किस तरह से नीतियाँ की जाएगी ताकि जो नीचे का वर्कर है वो अपने आप को कमज़ोर ना समझे, वो ये ना समझे कि हमारे सत्रह या अठारह लीडर चले गए हैं तो अब हम कमज़ोर हो चुके हैं।
देखिए, जहाँ लाखों की मेंबरशिप हो, सत्रह अठारह आदमी के जाने से क्या फ़र्क पड़ता है, आप मुझे बताइए।
जी। जी।
चिड़िया चूंच भर ले गई ते नदी ना कटियो नीर।
जी।
नीर वहाँ नहीं कटता, काम नहीं होता, दरिया चलते रहते हैं। समुंदर बहुत, पार्टी बहुत बड़ा समुंदर है, इसमें कई छोटी छोटी नदियाँ आती हैं, मिलती हैं और कई छोटी छोटी निकल जाती हैं। तो इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पार्टी पहले भी मजबूत थी, आज भी उसी तरह मजबूत है और आगे भी मजबूत रहेगी। और मैं यकीन दिलाता हूँ कि आने वाले इलेक्शन को सभी को पता चल जाएगा, jammu kashmir के अंदर nationalconference हुकूमत बनाएगी, nationalconference आ रही है और जनाब उमर साहब हमारे चीफ मिनिस्टर होंगे। ये क्या है, ये क्या है, इसमें कोई दो राय नहीं।
गुप्ता साहब, एक और सुख ए, ए, एक और सुख बुगाहट है कि आने वाली यदि सरकार होगी तो वो bjp और nationalconference की होगी। यदि ऐसा होता है तो फिर nationalconference उस समय अपने जो देवेंद्र राणा जी को किस नज़र से देखेगी?
देखिए, nationalconference अपने बलबूते पे पार्टी हुकूमत बना रही है, तो आप कह रहे हैं भाई हम वो bjp को मराएंगे, क्यों मराएंगे हम? जब हाँ बिल्कुल अकेले हुकूमत बनेगी, nationalconference की अकेले हुकूमत बनेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अकेले बनाएंगे जी।
जिनको कोई शक शोबा की हो गुंजाइश, वो उनको निकाल लेना चाहिए।
यदि कम, यदि आंकड़ा कम पड़ा और bjp की तरफ से भावी उम्मीदवार Devender Singh Rana हुए सीएम पद के, तो क्या nationalconference सपोर्ट करेगी?
ये बड़ी प्रीमेच्योर बात है, ये ऐसी कोई बात नहीं, ये नहीं, वो है नहीं, वो उसमें मुझे कोई वजन नहीं मुझे नजर आ रहा इस बात में वजन नहीं आ रहा है, क्योंकि ना नौमन तेल होगा, ना राधा नाचेगी, ना उनकी हुकूमत बनेगी और ना किसी का नाम आएगा।
जी। हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है। जी।
हुकूमत nationalconference की बनेगी और बन के रहेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।
Thank you.
तो मनोबल आप देख सकते हैं, functional provincial president advocate Ratan Lal Gupta ji पूर्ण रूप से सिद्ध हैं कि जितने भी लाखों की संख्या में यदि कार्यकर्ता हैं उनमें से कुछ चले भी जाते हैं तो उसे पार्टी को कोई अंतर नहीं पड़ता। हाँ, जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई ज़रूर की जाएगी, क्योंकि अपने जब कोई छोड़ के जाता है तो उसका दुख ज़रूर होता है और पार्टी को भी ये दुख ज़रूर है कि अचानक से कोई अपना छोड़कर गया है और उस अपनेपन को जो धोखा दिया गया उसकी भरपाई जो है वो पूरी करने की कोशिश ज़रूर की जाएगी। आप जुड़े रहिए views Today न्यूज़ के साथ।